काफी लंबे समय से प्रतीक्षा और प्रतीक्षा में जनाकांक्षा, आप समझ गए होंगे मैं बात कर रहा हूं Congress के जनाकांक्षा रैली का। जनाकांक्षा रैली ने बहुत कुछ इस पटना को, Bihar को सिखाया, दिया और कई ऐसे प्रश्न खड़े कर दिए जो प्रश्न अनसुलझे भी हैं और बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं जिसका उत्तर Congress को देना है और जनता जरूर पूछेगी। उनमें एक प्रश्न ये है कि इस जनाकांक्षा रैली में Congress के लोगों ने, Congress के विधायक ने, Congress के सांसदों ने और Congress के पदाधिकारियों ने क्या किया। यह प्रश्न Congress पूछेगी, Congress का जो केंद्रीय नेतृत्व है वो पूछेगा। लेकिन Bihar की जनता एक प्रश्न Congress से पूछ रही है, वो ये है कि ये Anant सिंह जिन्होंने Congress का नहीं होते हुए भी Congress के लिए जो कुछ भी किया वो क्या था। दूसरी तरफ एक प्रश्न ये भी है कि आखिर Congress को Anant सिंह ने बहुत कुछ दे दिया। आज जो भीड़ गांधी मैदान में नजर आई वो भीड़ सबसे अधिक अगर किसी का हिस्सेदारी भागीदारी रहा तो वो थे Anant सिंह। Anant सिंह ने इतनी भारी संख्या जुटा ली जिन्होंने वादा किया था कि 1 से 1.5 लाख लोगों को गांधी मैदान में भर देंगे। गणना बता रही है, सूत्र बता रहे हैं और जो कैमरे ने कैद किया है वो सीधे सीधे ये बता रहा है कि अब Congress के लिए एक सवाल खड़ा कर दिया है Anant सिंह ने कि मैंने तो अब दे दिया, आप मुझे क्या दे रहे हो। यह बात अब सीधा सा स्पष्ट नजर आ रहा है कि मुंगेर की लोकसभा सीट की उम्मीदवारी Anant सिंह का पक्का होने जा रहा है। जैसा कि आपने देखा होगा कि रैली से एक दिन पहले जो बातें Congress नेतृत्व, Congress Bihar के प्रभारी, Congress Bihar के अध्यक्ष और चुनाव समिति के अध्यक्ष, इन सभी ने मिलकर के Anant सिंह को अपने पाले में मानकर आलिंगन भी किया और बहुत सारे प्रमाण भी दिए कि Anant सिंह अछूत नहीं है। अब स्थिति यह है कि Congress कब तक ये आधिकारिक रूप से घोषणा करती है कि Anant सिंह Congress के हो गए। हालांकि Congress ने यह बात कह दिया है कि Anant सिंह का बहुत पुराना रिश्ता रहा है, उनके भाई दिलीप सिंह Congress के पुराने सदस्य रहे हैं और मंत्री भी रहे हैं। इस स्थिति में क्या सीट के बंटवारा होने तक Anant सिंह को Congress अधर में लटका के रखेगी या फिर Anant सिंह अब Congress के हिस्सा हो गए हैं और मुंगेर के लिए साथ-साथ Anant सिंह ने यह भी दावेदारी किया था कि वो 40 की 40 सीटों पर मदद करेंगे देखने वाली बात यह होगी कि Congress कब, चूंकि Congress ने यह बात कह दिया था और महागठबंधन में यह बात कहा था कि तीन तारीख की रैली के बाद सब कुछ साफ हो जाएगा, तो क्या वो आसमान साफ हो जाएगा? हालांकि मौसम विभाग की सूचना है कि तीन चार दिन तक बादल घिरे रहेंगे, तो ये बादल कब तक साफ हो जाएंगे और अनंत सिंह खुल करके कांग्रेसी कहलाने लगेंगे। जुड़े रहिए न्यूज़ Bihar और Bharat Live के साथ। तब तक के लिए, जब तक कोई दूसरी खबर लेकर के नहीं आ रहा हूं, नमस्कार।